Hi everyone, welcome to MBA Pathshala and this is Suman Shekhawat. And, uh, ये हमारे रूट वर्ड की जो सीरीज़ है उसका session है आपका। तो इसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, uh, uh, न्यू रूट आज के, आज के लिए आई मीन, एंड आगे भी हम लोग जो है इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। तो जो भी लोग those who are targeting CAT and other management exams for 2024, तो उन लोगों के लिए बेसिकली अभी एक बैच जो है आपका वो स्टार्ट हुआ है and which is Arjuna batch. ये अर्जुना बैच जो है वो आपका फिफ्टींथ ऑफ जनवरी 2024 से आपका ये स्टार्ट हुआ है। सो एज सच बहुत ज़्यादा टाइम इसमें नहीं हुआ है, हाँ, बट आपके वन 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 टॉपिक जो हैं वो आपके ईच सेक्शन से, लाइक आपका क्वांट, डी आई एल आर और verbal ability and reading comprehension से आपके ये वन वन टॉपिक्स जो हैं वो हो चुके हैं। एंड बट के डाउट आई थिंक आपका ये भी हो सकता है कि हम इनको कैसे कवर करेंगे, तो आप लोग जो हैं, आप लोगों को ऐप पर, MBA Pathshala की ऐप पर इनके जो वन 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 टॉपिक्स हुए हैं इनके रिकॉर्डिंग्स जो हैं वो आपको मिल जाएंगे कंटेंट फोल्डर में। प्लस अब तक इनके जितने भी प्रैक्टिस शीट दिए गए हैं और जो भी क्लास नोट्स दिए गए हैं वो सब भी आपको जो है कंटेंट फोल्डर में मिल जाएंगे, राइट। तो आप लोग जाकर और उसे चेक कर सकते हैं कंटेंट फोल्डर में। एंड अब चलते हैं इस बैच के कुछ फीचर्स के बारे में थोड़ा देख लेते हैं, क्या इंपॉर्टेंट फीचर है। फर्स्ट है आपका कि एक्सपर्ट फैकल्टी रहने वाली है आपकी for quant, D L R and V R C के लिए। Second important, second and third important point है विच इज कि complete syllabus coverage. For example if you guys are targeting CAT और other management exams like NMAT, SNAP, CMAT, CUET, CET and XAT exam, तो आप लोगों के कंप्लीट जो आप लोगों के एग्जाम्स है सभी एग्जाम्स का कंप्लीट syllabus आपको कराया जाएगा। जितने भी आपके सेक्शंस हैं इनमें इंक्लूडेड, तो उन सबका आपका syllabus जो है वो डेफिनेटली कंप्लीट होगा। प्लस आप लोगों को जो है mini test, practice sheets definitely आपको मिलते ही हैं। तो आप अगर अपने क्लास नोट्स कर लेते हो कवर, आपके जो क्लास नोट्स आपको दिए जाते हैं हर एक session के बाद में, देन आपको जो प्रैक्टिस शीट दी जाती है हर एक session के बाद में, तो आप वो क्लास नोट्स जो आपके प्रैक्टिस शीट्स हैं उनको कर लीजिए। उससे एक्स्ट्रा जो भी आपको, अ, बुक्स दी जाएंगी, आपको प्रिंटेड बुकलेट्स जो हैं वो आपके घर पर डिलीवर कराई जाएंगी, तो आप इन बुक्स से जितना कंटेंट कर लो और जो आपको <clears throat> कंटेंट फोल्डर में जितना भी कंटेंट जो दिया जाएगा उतना अगर आप कर लेते हैं तो उससे एक्स्ट्रा आप लोगों को किसी भी बुक को परचेज करने की कोई नीड नहीं है, राइट। इसमें आपके, अ, sectional mock test, topic wise test and जो फुल लेंथ मॉक टेस्ट जो हैं वो सब भी इसमें इंक्लूडेड हैं। तो यस, आपको कहीं से मॉक्स एंड ऑल भी परचेज करने की कोई नीड नहीं है। उन, उन मॉक्स का जो है आपको एनालिसिस भी करवाया जाता है। उसके बाद आता है आपका लाइव क्लास डाउट सॉल्विंग आपका रहने वाला है। फॉर एग्जांपल आप लाइव क्लास में हो और आपका कोई डाउट होता है तो आप उसी टाइम रेज हैंड करके उस डाउट को पूछ सकते हैं। या फिर फॉर एग्जांपल आपने किसी, अ, session का रिकॉर्डिंग देखा है तो आप नेक्स्ट session में अपने उस डाउट को पूछ सकते हैं रेज हैंड करके। वन टू वन आप अपने एजुकेटर से, जिसकी भी क्लास में डाउट है तो उस एजुकेटर से आप वन टू वन पूछ सकते हैं।
देन उसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट कि आपका one to one live mentorship भी इसमें रहने वाला है। तो वन टू वन मेंटोरशिप आप लोगों को इसमें मिलने वाला है, जो कहीं और आपको डेफिनेटली नहीं मिलेगा। तो आप इसमें जो आपको वन टू वन मेंटोरशिप है वो उसमें आप आपके किसी भी टाइप के आपके प्रोफाइल बिल्डिंग को लेके या फिर आपके कोई भी प्रिपरेशन एंड किसी भी टाइप का जो भी डाउट है तो आपको उसका वन टू वन मेंटोरशिप जो है वो मिलने वाला है। तो ये सब फीचर्स जो हैं वो आपके हैं अर्जुना बैच के। आप MBA pathshala का ऐप जो है वो डाउनलोड करके और एक बार खुद से जाकर भी चेक कर सकते हो इसके जो भी फीचर्स हैं ऑल सब चीज़ें। एंड आप लोग प्ले स्टोर से इसको या फिर इसको डाउनलोड करके आप ऐप को डाउनलोड करके एंड आप वहाँ पे इसके प्राइसेस चेक कर सकते हो, जो भी आपको इस पर ऑफ मिल रहा है वो सब भी आप जाके देख सकते हैं ऐप पर, राइट। तो आप बिल्कुल एक बार जाएँ और ऐप को एक्सप्लोर करें। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं आज के session पे। आज का जो रूट है, आज का जो session है वो थोड़ा सा बेस्ड ऑन है आपका word power made easy book से। तो आप word word power made easy book को कैसे पढ़ सकते हैं या ये, तो आपको वर्ड पावर मेड इजी का ये session वन जो मैं बताने वाली हूँ विद पिक्चर मेथड बताने वाली हूँ। नो डाउट बुक में आपको पिक्चर मेथड नहीं मिलता है, बट यहाँ पे मैं आपको विद पिक्चर्स बताने वाली हूँ रूट को, तो ईजिली हम लोग उसको जो है अंडरस्टैंड कर सकते हैं पिक्चर्स पिक्चर्स के साथ में। चलिए देखते हैं इसका फर्स्ट रूट। सी, हमारे पास में जो रूट है फर्स्ट वो है हमारा ईगो। जो रूट है हमारे पास में विच इज़ ईगो, इससे जो वर्ड्स बनने वाले हैं आपके, क्योंकि ईगो खुद भी एक वर्ड है, तो ईगो से जो वर्ड बनने वाले हैं, एक रूट से आप बहुत सारे वर्ड्स आपके बन सकते हैं जो कि कुछ ऐसे हैं जैसे कि ईगोटिस्ट हो गया, ईगोइस्ट हो गया, ईगो खुद एक वर्ड है, देन आपका ईगोसेंट्रिक है, ईगो मैनियकल है एंड ईगो मैनियक है। तो अब इन इंडिविजुअल वर्ड्स को हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि इनका जो मीनिंग जो है वो क्या है एंड वो सब भी हम लोग जो है डिस्कस कर लेते हैं इसमें। तो चलिए देखते हैं। तो बेसिकली ईगो जो रूट है आपका, इस रूट से फर्स्ट वर्ड जो है विच इज ईगो सेल्फ. तो ईगो जो है वो खुद भी एक वर्ड है, एज अ नाउन हम इसको यूज करते हैं। इट मीन्स होता है one's concept of one self. It means कि अपने आप के लिए जिन लोगों का कॉन्सेप्ट हो या फिर वो सिर्फ अपने आप को ही सबसे ऊपर समझते हैं, या वो क्या होते हैं थोड़ा सा सेल्फ इंपॉर्टेंस ज़्यादा देते हैं अपने आप को। तो इसका जो सिनोनिम हो जाएगा वो होगा self importance, self worth, pride और सेल्फ स्टीम। इट मीन्स ये इसके जो है सिनोनिम्स हैं। जैसे कि कुछ ऐसे लोग होते हैं ना जो सिर्फ अपने आप को सबसे बेस्ट समझते हैं, राइट। ईगोइस्ट जो लोग होते हैं, जिन जिनमें ईगो बहुत ज़्यादा भर भर के ईगो होता है, उनका कॉन्सेप्ट सिर्फ अपने लिए होता है, राइट। तो जो इट मीन्स सब अपने आप को इम्पोर्टेंस देते हैं हर जगह, इस टाइप के लोगों को हम क्या कह सकते हैं या इसको हम क्या कहते हैं। ईगो मीन्स होता क्या है कि अपने आप के लिए कॉन्सेप्ट होना, इस टर्म को हम क्या कहते हैं, ईगो। इसके जो एंटोनिम्स हो जाएंगे which is humbleness, lack of pride, it means unnecessary का प्राइड या ईगो ना होना, और ह्यूमिलिटी uh, बोल सकते हैं या फिर मॉडेस्टी बोल सकते हैं। ये सब हैं इसके एंटोनिम्स। एग्जाम्पल देख लेते हैं। He needed a boost to his ego.
राइट? कि उसे ना थोड़ा अपने आप को भी इंपॉर्टेंस देने की नीड है। अपने आप को कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बिल्कुल भी इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं खुद को, राइट? वो हमेशा दूसरों को ही अपने से ऊपर रखते हैं, है ना। तो किसी भी टर्म में, फैमिली टर्म में ले लो, फ्रेंडशिप टर्म में ले लो, रिलेशनशिप टर्म में ले लो, जैसे भी। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि अपने आप को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, तो उन्हीं के लिए ये एग्जाम्पल है कि he needed a boost to his ego. Okay, तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट रूट पे। ये था हमारा फर्स्ट रूट का फर्स्ट वर्ड। सेकेंड वर्ड जो है विच इज ईगोइस्ट। ईगोइस्ट को भी हम एज अ नाउन ही यूज करते हैं एंड इट मीन्स होता है बिलीव्स इन सेल्फ एडवांसमेंट, जो अपनी एडवांसमेंट के, अपनी ग्रोथ के बारे में सोचते हैं, या फिर उन्हें लगता है कि मैं ही हमेशा सबसे सही हूँ, मैं जो भी करता हूँ वो हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, बाकी लोग गलत हो सकते हैं बट मैं कभी गलत नहीं हो सकता, है ना। ऐसे लोगों को ईगोइस्ट लोग बोलते हैं कि जैसे कि इस पिक्चर से भी हम लोग देख सकते हैं कि I am always right, right. तो इस टाइप के लोग होते हैं जिन्हें लगता है कि मैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करेक्ट हूँ, कमी होगी तो शायद सामने वाले में होगी। तो इसका सिनोनिम जो है वो है सेल्फ सीकर या सेल्फ एडमायरर, जो अपने आप को ही एडमायर करते हैं। इट मीन्स उन्हें लगता है मैं तो सबसे बेस्ट इंसान हूँ तो मैं अपने आप को एडमायर करूंगा, मुझे दूसरों दूसरों में कोई ऐसा नहीं लगता कि दूसरे परफेक्ट है, मैं परफेक्ट हूँ, इसलिए वो अपने आप को एडमायर करते हैं, वो सेल्फ सीकर होते हैं, है ना। तो इसका एंटोनिम जो है वो हो जाएगा सेल्फ हेटर या हम्बल पर्सन, राइट। और एग्जाम्पल, इसका एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। I am a bit of an egoist, right, so I like to have control over everything. ये बोल रहा है कि मैं ना थोड़ा बहुत कैसा हूँ, ईगोइस्ट टाइप ऑफ पर्सन हूँ, इसलिए मुझे क्या पसंद है, हैव कंट्रोल ओवर एवरीथिंग, है ना। जिनको क्या होता है कि सब पे कंट्रोल करना, कि सब मेरे अकॉर्डिंग चलें या मुझे एडमायर करें, जैसा मैं कहूँ लोगों को वो वैसा करें, मेरे अंडर कंट्रोल रहें, है ना। इट मीन्स कि मुझे जो पसंद ना हो बाकी भी लोग वो ना करें। इस टाइप के जो लोग होते हैं ना उनको हम क्या बोलते हैं, ईगोइस्ट काइंड ऑफ पर्सन या ईगोइस्ट पर्सन, राइट। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट चलते हैं इसके थर्ड वर्ड पे, विच इज ईगोटिस्ट। इसको भी हम एज अ नाउन ही यूज़ करेंगे, इस वर्ड को भी, क्योंकि ये किसी न किसी व्यक्ति के लिए यूज़ किया जाता है। अब ईगोटिस्ट और ईगोइस्ट में क्या डिफरेंस है? देखो, ईगोइस्ट मीन्स था सेल्फ एडमायरर, जो अपने आप को सबसे बेस्ट समझता है। लेकिन ये कैसा है, जो हमेशा अपनी अकम्प्लिशमेंट्स के बारे में ही बात करता है, जिसे लगता है कि दुनिया में जो किया है सब मैंने ही किया है, है ना। जिनको हम फेंकू लोग भी बोलते हैं अपनी लैंग्वेज में कि यार यार ये कितना बड़ा फेंकू है, इसको लगता है कि सिर्फ इसने ही किया है। हमेशा अपने अपने ना अकम्प्लिशमेंट्स के बारे में बताएगा, कि अचीवमेंट्स के बारे में सबको जा जा के बताता रहता है, लेकिन अपनी कमियां कभी नहीं बताएगा, है ना। तो इस टाइप के जो लोग होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, ईगोटिस्ट काइंड ऑफ पर्सन। जैसे कि कार्टून्स तो हम सबने बचपन में देखे ही हैं, तो ये जियान है ना, नोबिता वाले उसमें आता है कार्टून में, तो देखा ही होगा। तो ये बोलता रहता है ना, मैं हूँ जियान, मैं हूँ बड़ा ताकतवर, मेरा गला है बड़ा सुरीला। तो ये जो जियान का एक स्लोगन टाइप है जो बोलता रहता है, अपने आप को एडमायर करता रहता है या अपनी अकम्प्लिशमेंट्स के बारे में ही बताता रहता है, इस टाइप के जो लोग होते हैं। तो इसका सिनोनिम जो है वो हमारे पास में क्या हो जाएगा, Boisterous and braggart. और इसका जो एंटोनिम है विच इज अल्ट्रुइस्ट और फिलेंथ्रोपिस्ट हो जाएगा, philanthropist. He is an introverted egotist, introverted egotist है। जैसे कि जियान बताए, बोया तो बोलेंगे ही नहीं ऐसे लोग, बोलेंगे तो सिर्फ अपनी अकम्प्लिशमेंट्स के बारे में बताएंगे। अब अपने रिलेटिव्स को ही देख लो, इसका एग्जाम्पल जियान को छोड़ो, अब जैसे कि इस, इसको छोड़ के दूसरा एग्जाम्पल दे सकते हो अपने, आपके जो रिलेटिव्स हो गए वो भी तो यही करते रहते हैं, अपने अपने बच्चों के अकम्प्लिशमेंट्स के बारे में बताते बताते रहते हैं, अपनी कमियों के बारे में नहीं बताते हैं। तो उस टाइप के जो लोग हो जाएंगे उन्हें हम क्या कहेंगे, egotist kind of person, right, egotist kind of people. जैसे कि आपके रिश्तेदार होते हैं, एम आई राइट? अगर आप भी एग्री करते हो तो बताओ। नेक्स्ट पे चलते हैं, नंबर फोर। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है आपका ईगोसेंट्रिक, ईगोसेंट्रिक सॉरी ईगोसेंट्रिक को आप एज एन नाउन भी यूज कर सकते हो और एज एन एडजेक्टिव भी। एडजेक्टिव्स क्या होते हैं? जो स्पेशलिटी बताते हैं, विशेषता बताते हैं किसी चीज़ की, किसी पर्सन की या किसी के भी बारे में, राइट। तो वो क्या होते हैं? ईगोसेंट्रिक काइंड ऑफ पीपल। जैसे कि thinking only of one self, जो सिर्फ अपने बारे में, जिनकी दुनिया अपने चारों तरफ ही घूमती है, है ना, अपने चारों तरफ ही घूमती है, the world does revolve around me, इस टाइप के जो लोग होते हैं, जिनको कि हम सेल्फ ऑब्जर्व्ड सॉरी एब्जॉर्ब्ड भी बोल सकते हैं या सेल्फ ऑब्सेस्ड जो है ज़्यादा बेटर वर्ड रहेगा, जो अपने आप को लेके बहुत ऑब्सेस्ड रहते हैं, उन्हें लगता है कि पूरी दुनिया उनके चारों तरफ ही घूमती है। इट मीन जिनको ऐसा रहता है ना, जो इस टाइप के लोग होते हैं कि सब लोग उन्हें पैम्पर करके रखें, सब उन्हें, जितने भी लोग हैं उनके जो फ्रेंड्स हैं वो भी उन्हें पैम्पर करके रखें, अगर वो कहीं ऑफिस में है काम करते हैं तो वो चाहते हैं कि वो लोग भी उसे पैम्पर करके रखें। जिनको ना बहुत ज़्यादा ऐसा होता है ना कि बहुत ज़्यादा पैम्पर, या लोगों जिनको ऐसा होता है कि लोगों का ध्यान सिर्फ मुझ पे ही हो, होते हैं ना जिन्हें ऐसा लगता है कि पूरी दुनिया सिर्फ मेरे चारों तरफ ही घूमती है, तो इस टाइप के जो लोग होते हैं उन्हें हम कहते हैं egocentric kind of people, right. तो इसका एंटोनिम <clears throat> क्या हो जाएगा? अल्ट्रुइस्टिक और unselfish, right. Example, what an egocentric her new roommate is, कि उसकी जो न्यू रूममेट है ना वो कितनी ईगोसेंट्रिक है यार, कितनी ईगोसेंट्रिक इंसान है वो, सिर्फ उसको ऐसा लगता है कि पूरी दुनिया उसी के चारों तरफ घूमती है, उन्हें ऐसा लगता है कि पूरा जो वर्ल्ड है या पूरी जो दुनिया है वो उन्हीं के चारों तरफ घूमती है, उन्हीं के इर्द गिर्द घूमती है, उन्हीं को बस इंपॉर्टेंस दे। ऑब्सेस्ड होते हैं जो अपने आप को लेके बहुत ज़्यादा, उन्हें हर जगह इंपॉर्टेंस चाहिए होती है, उस टाइप के जो लोग होते हैं वो क्या होते हैं? Egocentric kind of people, right. <coughs> Sorry, okay, next देखते हैं इससे बनने वाला next word egomaniacal. Egomaniacal means क्या होता है? <clears throat> It means morbidly और obsessively wrapped up in oneself. ये भी काइंड ऑफ लास्ट वन की तरह ही हो जाएगा, सेल्फ ऑब्सेस्ड या सेल्फ ओरिएंटेड। जैसे कि अनन्या पांड्या को देख लो आप कि मैं इतनी सुंदर हूँ, मैं क्या करूँ, उन्हें लगता है कि भैया जो हैं सब वही हैं, है ना, जो मतलब उन्हें इस टाइप के जो लोग होते हैं उन्हें लगता है कि सबसे अच्छा मैं हूँ, सबसे सुंदर मैं हूँ, अपने आप को लेकर बहुत ऑब्सेस्ड काइंड ऑफ, ये लास्ट वाले से रिलेटेड ही है, ठीक है, सेम ही है। <clears throat> तो इस टाइप के लोगों को क्या लगता है कि जो हूँ मैं ही हूँ, उनको लगता है कि सब बस मैं अपने आप को लेके ऑब्सेस्ड रहते हैं, मैं कैसी दिख रही हूँ, मैं कैसी नहीं दिख रही हूँ, मैं ऐसे बेटर लगूंगी, <clears throat> सॉरी गला ख़राब है, या <clears throat> ऐसे बेटर नहीं लगूंगी, इस टाइप के जो लोग होते हैं, है ना। तो इसका एंटोनिम डिसइंटरेस्टेड या फिर मैग्निमस हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, इसका एक एग्जाम्पल भी दिया है कि mirrors were hung in every room so that egomaniac could primp and admire himself. So egomaniac जो पीपल हैं, इट मीन्स कि जो सेल्फ ऑब्सेस्ड हैं, या उन्हें अपनी ही वो होता है कि मैं कैसी लग रही हूँ, मैं कैसी नहीं लग रही हूँ, ये वो, तो वो अपने आप को क्या कर सकें, प्रिम्प एंड एडमायर हिमसेल्फ, कि वो अपने आप को एडमायर कर सकें। जैसे कि आप देख, देख सकते हो अनन्या पांड्या का जो स्ट्रगल है, उसे लगता है कि उसने बहुत स्ट्रगल किया है। जो होता है ना ऑब्सेस्ड लोग, अपने आप को लेकर ऑब्सेस्ड होते हैं, दूसरों से अपना कंपैरिजन करते हैं कि हाँ मैंने इतना आ, मतलब वो किया है, <clears throat> स्ट्रगल किया है, इतना मैंने ये किया है, इनको तो स्ट्रगल का एस भी नहीं पता <laughs> क्या ही किया है, तो इस टाइप से, राइट। अगर आपको और इसके एग्जाम्पल पता है तो आप कमेंट में बता सकते हैं कि हाँ और भी, जैसे अनन्या पांड्या है वैसे और एग्जाम्पल दे सकते हो, जैसे आलिया भट्ट ले लो, तो इस टाइप से जो भी आपकी नज़र में और भी कोई एग्जाम्पल्स है, करीना कपूर ले लो, है ना, तो इस टाइप से हम बोल सकते हैं जो कि अपने आप को लेके बहुत ऑब्सेस्ड रहते हैं। तो आज के लिए बस ये इतने ही थे। नेक्स्ट session में मैं आप लोगों को किस, आप लोगों से मिलूंगी नेक्स्ट रूट के साथ विद पिक्चर्स। तो पिक्चर्स के साथ में थोड़ा एंगेजमेंट भी रहता है और चीज़ें याद भी रहती हैं। जैसे ईगोमैनिकल वर्ड आई थिंक अब आप रिलेट कर पाओगे, है ना, अनन्या पांड्या से आप रिलेट कर पाओगे नेक्स्ट टाइम कि हाँ इससे आप, आपको याद रहेगा ये लॉन्ग टर्म तक, राइट। तो नेक्स्ट session में मैं आप लोगों से मिलूंगी नेक्स्ट रूट के साथ में। एंड अब तक जितने आपको मैंने करा दिए हैं इनको आप एक नोटबुक बना लीजिए vocabulary का, उसमें इनको लिख लीजिए, जितना जो भी आपको क्लास में करवाया जाता है, लिखाया जाता है, उन सबको आप लिख लीजिए, सो डैट जब आप रिविजन करेंगे ना तो रिविजन के टाइम पे आपको बहुत हेल्प करेंगे ये, क्योंकि SNAP, NMAT, CMAT, CET, CUET इन सब में डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं इनके। एंड डेफिनेटली cat में हमें if you want to enhance our reading and enhance our reading speed, तो yes we should improve our vocabulary also, तो आपको वहाँ पर भी ये हेल्प करने वाला है। तो चलिए अब मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and yes video को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you so much.